दूस्तों इक बार फिर से आपका हमारे चैनल जाकीर यूटूबर में बहुत बहुत स्वागत है माहूं जाकिर खान और आप देख रहे हैं मेरे चैनल जाकीर यूटूबर सल्मान खान और अरजुन कपूर के बीच लंबे समय से ताना तानी चल रही है दोनों एक दुसरे से बात नहीं करते जबके बोनी कपूर और सल्मान खान के बीच अच्छी बातचीत है दोनों को कई बार किसी ना किसी इवेंट में देखा जाता है लेकिन अरजुन सल्मान कान के सामने आने से बसते हैं हालही में एक दिल्चस्व घटना हुई मुंबई के एक सड़क पर अरजुन और सल्मान की गाड़ी आमने सामने आ गई इसके बाद जो हुआ वो तो बहुत ही मजेदार था एक रेड सिगनल पर दोनों इस्टार की गाड़ी आकर रुकी दोनों के ड्राइवर ने एक दुसरे की तरफ हाथ हिला कर इसारह भी किया लेकिन दोनों के साहब के बीच ऐसा कुछ भी नहीं हुआ सल्मान खान ने अरजुन कपूर की तरफ देखा लेकिन अरजुन कहीं और वेस्ट है इसलिए वो दवंग खान को नहीं देख पाए आपको बता दे के दोनों की बीच दूरिया उस वक्त सामने आई जब अरजुन मलाइका अरोडा को डेट करने लगे मलाइका सल्मान खान के भाई अरबाज खान की पतनी थी तलाग के बाद वो अरजुन को डेट करने लगी इसी बाद से सल्मान खान काफी खफा हो गए और मलाइका से पहले अरजुन सल्मान खान की बहन अरपिता खान को भी डेट कर चुके हैं लेकिन ये बात तब की है जब अरजुन ने बॉली ओड में टेवू नहीं किया था सोनम कपूर के वेडिंग रिसेप्शन में भी सलमान खान और अरजुन कपूर एक दुसरे के करीब से गुजरे थे लेकिन सलमान ने अरजुन को इगनोर कर दिया था वहीं बोनी कपूर ने सलमान से काफी सारी बाते की थी सलमान खान स्री देवी के बहत करीब थे लेकिन अब अरजुन की वज़े से दोनों परियारों के बीच दूरिया आ चुकी है तो दोस्तो आपकी क्या रहा है इस वीडियो को लेकर कमेंट स्मोक्स में आप जरूर कमेंट से करके बताए वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना साथ में ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई अपडेट के साथ